हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका DataFlair core Java programming के इस सर्टिफिकेशन कोर्स में, जहां पर हम आज स्टार्ट करने वाले हैं Array का कॉन्सेप्ट कि what is an array, why we should go for an array. अगर आपने प्रीवियसली कोई लैंग्वेज पढ़ी है ना, like C, C plus plus से अगर आप फैमिलियर हैं तो you know very well array क्या होता है। Array को हम डिफाइन करते हैं, it is a collection of similar data type. ठीक है कि जब सेम टाइप के डेटा को हमें कलेक्ट करना होता है तो यहां पर हम यूज करते हैं Array का। लेकिन बिलीव मी, Java में जब हम Array की बात करेंगे तो Array की कुछ लिमिटेशंस की भी बात करेंगे, और इसीलिए हम Java में कलेक्शंस को प्रेफर करते हैं कि जब भी आपको होमोजेनियस या हेट्रोजीनियस डेटा को कलेक्ट करना है, वहां पर हमारे लिए कलेक्शन फ्रेमवर्क भी अवेलेबल है, जो कि Java का मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और इंटरव्यू रूम में भी अक्सर पूछा जाता है। लेकिन फिलहाल यहां पर जो हम बात करने वाले हैं वो Array के कॉन्सेप्ट की करते हैं। लेकिन देखिए, there is a big difference between array in C and array in Java. Array in C and C plus plus और Array in Java में बहुत बड़ा डिफरेंस है। वो इसलिए क्योंकि Java में Array is an object और C और C plus plus में Array होता है एक वेरिएबल। ठीक है, Java में Array मेमोरी एलोकेट करता है रन टाइम पे और C और C plus plus में Array मेमोरी एलोकेट करता है कंपाइल टाइम पे। आप देखिए, यदि आप अपना रिज्यूमे प्रिपेयर करेंगे और अगर आपने अपने रिज्यूमे में लिखा है लैंग्वेज नोन वाले कॉलम में, अगर आपने C भी लिखा है, आपने C plus plus भी लिखा है और आपने Java भी लिखा है, क्योंकि आपने तीनों लैंग्वेज पढ़ी है, तो आपने बाकायदा इंटरव्यूअर को यह अधिकार दिया है, जो ऑथराइज कर दिया है कि वो आपसे वो कंपेरेटिव कंपैरिजन वाले क्वेश्चन पूछेगा जो सी, सी प्लस प्लस और Java में होते हैं। लाइक Array in C और Array in Java में क्या डिफरेंस है, अब आपको जवाब देना पड़ेगा क्योंकि आपने सी भी पढ़ी है और आपने Java भी पढ़ी है। तो ऐसे बहुत सारे कंपैरिजन क्वेश्चंस हैं जो कि हमने रेडी किए हैं हमारे Placement-ready कोर्स में, जो कि आपको TechVidvan की Website में मिलने वाले हैं। ये मैंने एक Examples आपको दिया है, but but near about this type of maximum question जो कि कंपेरिजन वाले क्वेश्चन है, जो कि अक्सर ये क्वेश्चंस होते हैं इंटरव्यू में, क्योंकि रिज्यूमे में जब आप सारी लैंग्वेज लिखते हैं तो बाकायदा क्वेश्चन भी बनते हैं। अब हम जब बोलते हैं array is a collection of similar data type और array in Java is an object. अब अगर ये ऑब्जेक्ट है तो ये मेमोरी एलोकेट करेगा रन टाइम पे, राइट। और अगर ये मेमोरी एलोकेट करेगा रन टाइम पे और अगर ये ऑब्जेक्ट है तो ऑब्वियसली बात है इन ऑब्जेक्ट के पीछे कोई ना कोई क्लासेस होंगी। तो यहां पर आप सुनिए ध्यान से, अक्सर एक क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछा जाता है, what do mean by factory classes. Java में factory classes क्या होती हैं? factory classes हम उन क्लासेस को कहते हैं जो कि Java डेवलपर ने हमारे लिए नहीं बनाई, वो उसने अपने पर्पस के लिए बनाई है, क्योंकि उसने भी लैंग्वेज को डेवलप किया यार, उसने भी कई लाइंस के कोड लिखे हैं। तो Java को कुछ क्लासेस ऐसी थी जो अपने पर्पस के लिए बनानी थी, this is not for us. जैसे उसने string class हमें दी है, उसने Exception class हमें दी है, ठीक है, मैंने आपको बताया there are lot of Java classes जो भी हम पढ़ के आ रहे हैं, लेकिन वो क्लासेस जो डेवलपर अपने पर्पस के लिए बनाता है ये कहलाती है factory classes. और Array के पीछे जितनी भी क्लासेस काम कर रही हैं ये सारी की सारी क्लासेस हम कहते हैं factory classes है।
राइट। अब आप देखिए Java में जब हम Array को डिक्लेयर करते हैं, अब अगर ये ऑब्जेक्ट है तो इसका डिक्लेरेशन और डेफिनेशन आप समझिए कि यहां पर मैं Array को करूंगा डिक्लेयर, तो ये मैंने Array को डिक्लेयर किया, ठीक है। अब मैं चाहता हूं कि सर Array की लिमिट क्या होगी। जैसे अगर आप सी में देखें तो सी में आप क्या करते हैं, Array को इस तरीके से डिफाइन कर देते हैं 100 साइज का। तो जब हम Array को 100 साइज का डिफाइन कर देते हैं तो ये फिक्स्ड हो जाता है कि आपका Array अगर आपने 10 एलिमेंट भी दिए हैं तो वो 100 की मेमोरी एलोकेट करेगा। क्यों? क्योंकि ये कंपाइल टाइम मेमोरी एलोकेशन है। लेकिन जब हम Java में Array को डिफाइन करते हैं तो हम क्या कहते हैं कि Array हमने डिक्लेयर किया है। अब मैं मान लीजिए कि स्कैनर ऑब्जेक्ट मैंने डिक्लेयर कर दिया है और यहां पर मैंने लिखा है मान लीजिए n equal to scan dot next int, है ना, कि ये मैंने वैल्यू यूजर से रीड की है। यहां पर मैंने एक मैसेज दे दिया system dot out dot println enter limit of array, ठीक है, एंटर लिमिट ऑफ Array. ये स्कैन के पहले आपको स्कैनर को डिक्लेयर करना पड़ेगा। मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि स्कैनर हम यूज करते हैं Java में यूजर से डेटा रीड करने के लिए, तो वो मैंने जस्ट डायरेक्टली यहां पर अभी लिख दिया है n equal to scan dot next int, sorry next int. तो इससे आपको क्या होगा, इससे आपको एक इंटीजर वैल्यू रीड होके मिलेगी। अब आप चाहते हैं आपका Array इस साइज की मेमोरी एलोकेट करे, तो यहां पर Array को हम Java में इस तरीके से डिफाइन करते हैं, array A R equal to new int of n। तो ये देखिए आप, this is what the difference कि ये मेमोरी एलोकेशन रन टाइम पे हुआ है। तो यहां पर एडवांटेज ये है कि यदि आपकी रिक्वायरमेंट 10 एलिमेंट की है तो Array भी 10 एलिमेंट्स को लेके ही मेमोरी एलोकेट करेगा। जबकि सी और सी प्लस प्लस में हम क्या बोलते हैं, अगर आपने Array को 100 का डिक्लेयर कर दिया तो वो 100 साइज का होगा, भले ही आप उसमें 10 एलिमेंट एंटर करें। पर यहां भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि एक और डिफरेंस है सी और सी प्लस प्लस में, और यहां पे सी और सी प्लस प्लस में अगर Array अपनी लिमिट को क्रॉस करता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो गार्बेज वैल्यू दे देगा। लेकिन Java में Array में अगर आपने लिमिट से ज्यादा डेटा दिया तो वो एक्सेप्शन थ्रो कर देगा, array index out of bound exception. मतलब Java में आप Array को उतना ही यूज कर सकते हैं जितना कि इंडेक्सिंग वैल्यूज दी गई है। मैं आपको एक Examples के साथ समझाता हूं। तो आप देखिए, ये तो है Array का run time memory allocation, right. लेकिन आप चाहें तो Java में Array को इस तरीके से भी डिक्लेयर कर सकते हैं कि यदि आपको पता है कि एक Array में आपको यूजर से वैल्यू नहीं लेनी है, फिक्स एलिमेंट सेट करना है, तो आपने क्या किया, इस एलिमेंट्स को इस तरीके से डिक्लेयर कर दिया। तो ये जो Array आपका बनेगा, ये Array क्या करेगा, Array ऑफ 0 में वैल्यू स्टोर करेगा 10, Array ऑफ 1 की वैल्यू स्टोर होगी 50, Array ऑफ 2 की वैल्यू स्टोर होगी 20 एंड सो ऑन। तो जो इंडेक्सिंग है वो क्या है, 0 1 2 3 4, राइट। अब आप देखिए एक और big advantage of array in Java की Array मैंने आपको क्या बोला, ऑब्जेक्ट है, और इन ऑब्जेक्ट के पीछे factory classes है। यदि आपसे पूछा जाएगा ओके आप बोल रहे हैं इस Array के पीछे कोई ना कोई रैपर क्लास है, उसका नाम क्या है, कैसे पता करेंगे? तो आप देखिए ऐसे बहुत से क्वेश्चन आपको उस प्लेसमेंट रेडी कोर्स में मिलने वाले हैं। तो यहां पर आप देखिए फिलहाल तो हम बात करते हैं कि ये मैंने Array लिया है। अब देखिए हर Array अगर ऑब्जेक्ट है तो इसके साथ एक वेरिएबल भी होता है कि मान लीजिए इस Array की वैल्यू को अगर मुझे प्रिंट करना है तो मैं यहां पर क्या करूंगा, 5 लिखने के बजाय मैं लिखूंगा ए आर डॉट लेंथ। ये लेंथ क्या है, दिस इज अ वेरिएबल जो कि हर Array की क्लास में होता है। हर Array के पीछे जो factory classes है उसमें आपको एक पब्लिक वेरिएबल मिलेगा लेंथ नाम का, जो आपको Array की लेंथ बता देगा कि आपके Array में टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं। तो यहां पर अगर मैं इसको प्रिंट करता हूं तो हमने क्या लिखा, जीरो से लेके array dot length and I plus plus, and simply I just print this value array of I. ठीक है, तो अभी तो बाकायदा मुझे आउटपुट मिलेगा 10 50 20 30 40, लेकिन मान लीजिए अगर आपने इसकी बजाय डायरेक्टली ये लिख दिया system dot out dot print array of 9, तो Array ऑफ 9 हम देखिए टोटल इंडेक्सिंग कितनी है आपके पास 0 से 4, और आप बोल रहे हैं Array ऑफ 9 की वैल्यू प्रिंट करो, so that shows array index out of bound exception. और यही बात अगर आप सी और सी प्लस प्लस में देखेंगे you will not get any exception, you will get some garbage value, because वहां पे एक्सेप्शन मैनेजमेंट नहीं है। लेकिन Java में अगर आपने Array को उसके इंडेक्स से बाहर एक्सेस किया, it throws a run time exception. ऐसे ही आप देखिए पिछले वाले में भी एक्सेप्शन आने के चांसेस। आपने बोला है इस Array को रन टाइम पे डिक्लेयर करना है एन साइज का, अब Array की इंडेक्सिंग जीरो से शुरू हो रही है, बात समझना है। देखिए किस तरीके के क्वेश्चंस आपसे इंटरव्यू में पूछे जाएंगे, ये मैं कुछ झलकियां जिसको बोलते हैं ना, कुछ Examples बता रहा हूं आपको, ऐसे कितने क्वेश्चंस हैं आप देखिएगा हमारे Placement-ready कोर्स में। यहां पर आप देखिए, अगर बाय चांस आपने बोला कि sir array run time memory allocate करेगा, अब एन की लिमिट अगर आपने 5 दी तो आपका Array की साइज कितनी होगी 5, लेकिन लिमिट तो आप रन टाइम पे यूजर से ले रहे हैं ना। मान लीजिए अगर आपने लिमिट दे दी माइनस टेन, अगर आपने लिमिट दे दी माइनस टेन तो क्या आ रही है Array आपका नेगेटिव वैल्यू एलोकेट करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा। तो क्या होगा यहां पे, किस तरीके का एरर आएगा? ये फिर से एक्सेप्शन आएगा। Again this is exception, negative value initialization exception. कि Array को आप अगर नेगेटिव वैल्यू के साथ इनिशियलाइज करोगे तो ऑब्वियसली बात है रन टाइम पर एक्सेप्शन शो करेगा। तो आप समझिए कि Array को लेके भी कितने क्वेश्चंस हैं जो टॉप एमएनसीज के इंटरव्यू में पूछे गए हैं। तो I hope ये कॉन्सेप्ट अभी आपको समझ में आ रहा है कि लेंथ वेरिएबल क्या होता है, Array का डिक्लेरेशन किस तरीके से होगा, Array को हम डिफाइन किस तरीके से करेंगे। और आप देखिए Array के टाइप की अगर हम बात करें तो Array 1 dimensional Array होता है, Array 2 dimensional Array होता है, Array multidimensional Array होता है। हम इसको डिफाइन कैसे करते हैं कि जब हम एक Array को डिक्लेयर करते हैं तो ये जो होती है ना, ये कहलाती है Array की subscript. This is called subscript of an array. तो एक ऐसा Array जिसमें एक सबस्क्रिप्ट होती है, ये 1 dimensional Array कहलाता है। अगर Array में सबस्क्रिप्ट एक से ज्यादा है, फॉर Examples अगर मैंने लिखा Array this one, तो ये 2 dimensional Array है, and if more than 2 तो ये multidimensional Array कहलाता है। अब इस Array को लेके there are lot of application. अगर आप बिलीव करिए, अगर आप डेटा स्ट्रक्चर की प्लानिंग कर रहे हैं कि आपको Java में डेटा स्ट्रक्चर पढ़ना है, तो आप वहां देखिएगा सर्चिंग के, सॉर्टिंग के, स्टैक क्यू का इंप्लीमेंटेशन यूजिंग Array हम बात करते हैं, linear search, binary search, sorting applications की हम बात करते हैं। ठीक है, आप देखिएगा Java विद डीएसए का जो हमारा Placement-ready कोर्स है, ठीक है, मतलब डीएसए विद Java, तो डेटा स्ट्रक्चर यूजिंग Java का जो कोर्स है, वहां पर आप देखिएगा कि कितने प्रोग्राम्स हैं जो हमने Array को लेकर इंप्लीमेंट करे हैं।
क्योंकि जब सर्चिंग की बात होगी, सॉर्टिंग की बात होगी, तो आपको डेटा कलेक्शन फॉर्मेट में चाहिए, और जब डेटा कलेक्शन फॉर्मेट की रिक्वायरमेंट होती है तो वहां पर हम Array को यूज करते हैं। ये मैंने आपको केवल एक एग्जांपल अभी बताया कि Java में Array को हम डिक्लेयर किस तरीके से करेंगे। दो तरीके हैं आपके पास कि या तो आप रन टाइम पे लिमिट के साथ डिक्लेयर करें या आप Array में वैल्यू इस तरीके से इनिशियलाइज कर सकते हैं। और आप देखिए यहाँ पे एक और क्वेश्चन मैं आपको यही बता रहा हूं, आप देखिए सी में अगर मान लीजिए आपके पास एक Array, फॉर एग्जांपल ये सी का Array थोड़ी देर के लिए मान लीजिए, ठीक है, कि अगर मान लीजिए सी लैंग्वेज में एक Array मैंने डिक्लेयर किया है, अब मैं चाहता हूं इसकी कॉपी बना लूं एक दूसरे Array में ए आर वन, ये एक मैंने दूसरा Array डिक्लेयर कर दिया पांच का, तो क्या लगता है आपको मैं ऐसा लिख सकता हूं array one equal to A R? क्या ऐसा पॉसिबल है सी में कि मैं एक Array को Array में कॉपी कर दूं? नॉट पॉसिबल, क्योंकि ये Array मल्टीपल वैल्यू कंसिस्ट कर रहा है। तो सी में Array को Array में ऐसे कॉपी नहीं करते हैं, एक लूप लगा के बाकायदा एक एक करके एलिमेंट कॉपी करते हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन है कि क्या हम Array को ऐसे कॉपी कर सकते हैं? नहीं, लेकिन Java में यस, Java में दिस इज वैलिड स्टेटमेंट। क्यों? क्योंकि ये ऑब्जेक्ट है बेटा, और ये तो आप ऑब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट में कॉपी कर रहे हो। ठीक है, तो एक्चुअली ये ऑब्जेक्ट है और ये भी ऑब्जेक्ट है, तो यहां पर मैंने एक्चुअली क्या किया है, ऑब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट में असाइन किया है, तो ये रेफरेंस हो गया यहाँ पे। तो this type of question interview में पूछे गए हैं टॉप एमएनसीज में कि क्या हम एक Array को Array में असाइन कर सकते हैं? यस, बिकॉज ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट का रेफरेंस बन रहा है यहाँ पे। तो आई होप कॉन्सेप्ट आप समझ पा रहे हैं। Array एज एन आर्ग्यूमेंट, जब हम वैल्यू पास करते हैं कि किसी भी फंक्शन में आपने Array पास किया तो क्या होगा यहाँ पे आप देखिए, मान लीजिए Array है, अब इस Array को अगर मैं किसी फंक्शन में पास करता हूं, लाइक कि मान लीजिए अगर मैंने एक्स वाई जेड नाम के फंक्शन में इस Array को पास किया है, ठीक है, तो सी अगर आप याद करें तो सी में जब आप Array पास करते हैं तो आपको उसकी लिमिट भी बतानी पड़ती है कि Array अपने साथ कितने एलिमेंट लेके चल रहा है, क्योंकि वहां पता कैसे चलेगा कि आपके Array में नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं। लेकिन जब आप Java में इसकी बात करते हैं तो आपको केवल Array पास करना है, no need to pass the size of the array. वो इसलिए क्योंकि ये Array के पास एक लेंथ नाम का वेरिएबल है जिससे आपको Array की साइज पता चल जाएगी। तो जहां भी आप एक्स वाई जेड, हालांकि अभी मैं इसको बड़े सिंपल वे में लिख रहा हूं, लेकिन इस एक्स वाई जेड के लिए आपको बाकायदा क्लास बनानी है। मान लीजिए ए नाम की क्लास है जिसमें एक्स वाई जेड नाम का फंक्शन है, ये ऑब्जेक्ट है। अब आपने यहां से Array पास किया, तो जहां भी इस एक्स वाई जेड फंक्शन को आप डिफाइन करोगे, आप केवल क्या करोगे, आप यहां पे Array को रिसीव करोगे ए आर में, जो भी आपने नाम लिया है, और यहां पर आप इसको एक्सेस कैसे करेंगे, for I equal to zero, I less than A R dot length, I less than A R dot length, I plus plus. तो यहां पर आपको साइज नहीं देना है, लेकिन अगर यही सी लैंग्वेज होता तो आपको Array के साथ यहां पे फाइव भी देना पड़ता कि Array में नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं, फाइव। जबकि Java में आपने केवल Array पास किया है और इस Array का रेफरेंस बना है आपका ये Array. ठीक है, तो ये Array इसका रेफरेंस बना और लेंथ से आपने पता कर लिया कि नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं। This is what the advantage of array in Java, कि जब हम Java में Array को यूज करते हैं तो क्या क्या एडवांटेज मिलते हैं हमें Java में Array के ऑब्जेक्ट होने के। और ये ऑब्जेक्ट है क्योंकि हम इसको न्यू के साथ डिफाइन कर रहे हैं, और अगर आप न्यू के साथ डिफाइन नहीं करेंगे तो it will be a reference object.
यहां पर ये Reference Object है एक्चुअली, ये AR जो है it is a reference of this AR। जब मैं ये लिखता हूं AR1 equal to AR, तो this AR1 is a reference of this AR। तो अगर मैं AR1 से भी कोई चेंजेस करूंगा तो उसका इफेक्ट मुझे एक्चुअल AR पे दिखेगा। तो ये होता है Reference Object. तो एक्चुअल ऑब्जेक्ट, Reference Object क्या होते हैं, Array एंड आर्गुमेंट को लेके किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बाइनरी सर्च की coding, लीनियर सर्च का प्रोग्राम, ये सब आप देखिए आपको Java के प्लेसमेंट रेडी कोर्स में बहुत इजीली डिटेल में समझाया है मैंने। तो इस कोर्स को एक बार आप देखेंगे तो आपके सारे डाउट बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। ओके, तो चलिए फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में और ऐसे ही कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे बातचीत होगी। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।